Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे Sentences बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे वो कभी अपना दिमाग नहीं चलाता, ज़्यादा दिमाग मत चलाओ अपना, मैंने बहुत दिमाग चलाया था, उसे अपना दिमाग चलाना चाहिए था। ऐसे हिंदी के Sentences जिनमें हम अपना दिमाग चलाने के बारे में बात करते हैं, इनको इंग्लिश में बोलने के लिए हम यूज़ वंस ब्रेन का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है अपना दिमाग चलाना, यानी कि अपने दिमाग का इस्तेमाल करना, यूज़ करना। इसको लेकर Sentences बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद यूज़ आता है, इसके बाद नाउन या फिर पजेसिव एडजेक्टिव, इन दोनों में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा एपोस्ट्रोफी एस के साथ, और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो पजेसिव एडजेक्टिव आएगा, जैसे कि my, your, his, her, our, their, और लास्ट में ब्रेन आता है। यहाँ पर ये जो यूज़ है यह as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि यूजेस, यूज्ड, यूजिंग। चलिए अब इस पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। वो कभी अपना दिमाग नहीं चलाता। He never uses his brain. He never uses his brain. ज़्यादा दिमाग मत चलाओ अपना। Don't use your brain too much. Don't use your brain too much. इस परेशानी का हल निकालने के लिए मैंने बहुत दिमाग चलाया था। I had used my brain a lot to find the solution to this problem. I had used my brain a lot to find the solution to this problem. उसे अपना दिमाग चलाना चाहिए था। She should have used her own brain. She should have used her own brain. कभी तो अपना दिमाग चला लिया करो। Do ever use your brain. Do ever use your brain. इतना दिमाग क्यों चला रहे हो? Why are you using your brain so much? Why are you using your brain so much? क्या उसने अपना दिमाग नहीं चलाया? Didn't she use her brain? Didn't she use her brain? क्या वो अपना खुद का दिमाग नहीं चलाता? Doesn't he use his own brain? Doesn't he use his own brain? अब एक सेंटेंस आपके लिए, अब वो अपना दिमाग चलाएगा, इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।